सीरियल anupama में आप देख पा रहे होंगे कि इवेंट की स्टार्ट हो गई है और आज anupama यहाँ पर अपने स्टॉल में पूजा करके सभी एक साथ यहाँ पर ये, ये फैसला लेते हैं कि इस इवेंट ख़त्म होने के बाद वो एक बहुत बड़ी पार्टी करेंगे। इसी दौरान यहाँ पर पहुँच जाएगी यहाँ बीजी और बात दोनों यहाँ पर अपना पहला ऑर्डर करने के लिए खूब झगड़ा करेंगी। इसी दौरान बाकी मुलाकात अनुज से होगी। अनुज उनसे आशीर्वाद लेगा और बा उसे बताएगी उन्हें पता है कि उनकी शादी होने वाली है जल्द और ये सब होगा तो ही यहाँ शाह हाउस में दिखाया जाएगा कि डिम्पल यहाँ पर शांति से बैठी है और तभी टीटू उसे कॉल कर देगा और उसे यहाँ पर प्यार मोहब्बत भरी बातें वो लोग करने लग जाएंगे। इधर इवेंट की शुरुआत हो जाएगी और यहाँ पर सभी लोग धीरे-धीरे आकर बैठना शुरू हो जाएंगे इवेंट में। अब यहाँ पर आप सभी के अनुज अनाउंसमेंट करते नजर आएंगे तो वहीं वनराज को यहाँ पे बुरा लगेगा कि स्पाइस एंड चटनी यानी anupama के स्टॉल की वो तारीफ कर रहा है। धीरे धीरे करके मॉडल आ जाएंगी अपनी ज्वेलरी शोकेस करने, लेकिन तभी पारितोष से पता चलेगा सेकंड ज्वेलरी जो है उसके ऑनर ज्वेलरी लेकर अभी नहीं आए हैं, जिससे यहाँ पर अनुज गुस्सा हो जाते हैं। वनराज ये सुनते हैं और उन्हें लगता है कि अनुज ने ये नौकरी वनराज के बेटे को यहाँ पर नौकर बनाने के लिए की है। इसी दौरान यहाँ पे वो गुंडे आ जाएंगे जिन्हें पारितोष से पैसे लेने हैं और अब ट्रैक शुरू होगा चेकिंग का। जी हाँ, पुलिस आने वाली है और यहाँ पे पारितोष जिसने ज्वेलरी खुद चुरा कर anupama के पर्स में रखा है वो गायब होने की फिराक में जुट जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर anupama को सारी बातें याद आएंगी, कैसे उसके स्टॉल पर यहाँ पारितोष आया था और खाना नहीं खाए बहाना बनाकर उसने उसके पर्स पर सारा का सारा यहाँ पर जो ज्वेलरी उसे चुराई थी वो रखी थी, ताकि वो यहाँ पर अपने उन गुंडे कर्जदार जो हैं जिसका वो कर्जदार है उसे कर्जा सारा चुका सके। लेकिन अब anupama और पारितोष के बीच में जो माँ बेटे का प्यार दिखेगा उसके बाद नफरत का ट्रैक भी शुरू होगा। जी हाँ, जिसे वनराज जो कि अमेरिका में आया था एनओसी साइन करने के लिए, लेकिन वो अब पारितोष के जेल उसे उसे छुड़ाने में ही लग जाने वाला है। यानी anupama ने जो कहा था कि अनुज और पुलिस बाद में, पहले मैं तुझे सबक सिखाऊंगी, और वही होने वाला है। anupama अब मदर इंडिया बनती हुई नजर आएंगी और वो पारितोष के किए की सज़ा ऐसे देंगी कि वो paritosh ko jail भेजेंगे और वनराज और बाकी लोग यहाँ पर पारितोष को छुड़वाने की बात anupama से कहेंगे। लेकिन anupama ने पारितोष की वजह से जो जेल जाने का यहाँ पर बेइज्जती सही है उसे वो नहीं भूलेगी और कहेगी कि मैंने तुझे कहा था ना कि मैं तुझे अब की बार नहीं बख्शूंगी और अब तेरे लिए यही सबक है कि तू जा और इस जेल में सड़। ऐसे में अब बा और बाकी लोग उसका साथ भी देते नजर आएंगे।